हेलो दोस्तों, ये है hero destini 125 BS6 का LX base variant जो कि स्टील व्हील रिम के साथ आता है। destini 125 में चार वेरिएंट और नौ कलर का ऑप्शन है। ये destini 125 का ब्रॉन्ज कलर है। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो इसके वाइजर पर आपको डुअल टोन कलर का ऑप्शन मिल जाता है, ब्लैक का और ब्रॉन्ज कलर का, जिसके ऊपर आपको hero का थ्री में लोगो और इसकी जो हेडलाइट है वो आपको हेलोजन में मिलती है। और यहाँ पर आपको वाइजर जो है वो कलर में मिल जाता है और यहाँ पर आपको एयर बैंड और नंबर प्लेट का ऑप्शन मिलता है। इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं और इसके साइड में आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती हैं और इसके एप्रन के नीचे की साइड में आपको सिल्वर फिनिश मिल जाती है। अगर आप इसमें टॉप वेरिएंट लेते हो तो उसमें आपको जो है क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हो। इसके कॉर्नर पर आपको जो है आईबीएस का लोगो और यहाँ पर आपको जो है नब्बे सौ दस का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और इसके फ्रंट में आपको telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिलते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको एनालॉग और डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। जैसा कि यहाँ से आप इसके मीटर कंसोल की डिस्प्ले में देख सकते हैं। तो मैं इसकी चाबी को ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है स्पीड और यहाँ पर आपको I three S की indication light, main headlight indication light और engine malfunction, side stand indication और टर्न सिग्नल इंडिकेशन और यहाँ पर आपको डिजिटल रूप में ट्रिप मीटर मिल जाता है जिसमें आप फ्यूल की रीडिंग देख सकते हैं और किलोमीटर की रीडिंग। और यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको low beam, high beam indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको I three S का स्विच मिल जाता है ब्लू कलर में और इसके नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिलता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो लुक है वो काफ़ी देखने में अच्छा लगता है और काफ़ी स्टाइलिश भी लगता है। अब इसके पास में चलते हैं तो यहाँ पर नीचे की साइड में आपको जो है I three S का लोगो देखने को मिल जाता है। जैसा कि इसमें आपको I three S और एक्सेंस टेक्नोलॉजी मिल जाती है और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है। और यहाँ पर आपको एक कैरी हुक भी मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। जैसा कि यहाँ से आप इसके डैशबोर्ड को देख सकते हो जो कि ब्लैक कलर में दिया गया है और नीचे आपको 155 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है और इसके बॉडी पैनल के साइड में आपको जो है सिल्वर फिनिश मिल जाती है। जैसा कि ये बेस मॉडल है। अगर आप अपर वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको जो क्रोम के एलिमेंट मिलते हैं। और यहाँ पर आपको destini 125 का थ्री में लोगो मिल जाता है सिल्वर फिनिश के साथ। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिलता है पिलियन के लिए। और इसके एग्जॉस्ट की जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है। और यहाँ पर आपको इसके ऊपर आपको मेटल की प्लेट नहीं मिलती है जो कि फाइबर की प्लेट दी गई है जो कि सिल्वर फिनिश में। इसके ऊपर की साइड में चलें तो यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा मुलायम और काफ़ी ज़्यादा इसकी जो कुशनिंग है वो आपको सॉफ्ट मिल जाती है। अब इसके रियर की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको एक सिल्वर फिनिश के साथ ग्रैब हैंडल मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में आपको एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग मिल जाती है। इसमें आपको 5 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है और नीचे आपको जो है टेल लाइट मिल जाती है जो कि आपको हेलोजन में मिलती है और इसके इंडिकेटर भी आपको हेलोजन में मिल जाते हैं।
और इसके बॉडी पैनल के ऊपर आपको destini 125 का थ्री में लोगो, यहाँ भी आपको सिल्वर फिनिश का एलिमेंट मिल जाता है और एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की, तो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है। जैसा कि ये बेस मॉडल है तो यहाँ पर आपको बूट की लाइट और मोबाइल चार्जिंग की कोई भी सुविधा नहीं मिलती है। अगर आप इसके अपर वेरिएंट में जाते हो तो वहां पर आपको ये सब कुछ मिल जाता है। तो अब बात करें इसके रियर व्हील की, तो यहाँ पर आपको नब्बे सौ दस का टायर साइज मिल जाता है। दस इंच के यहाँ पर आपको स्टील व्हील रिम मिल जाते हैं। एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक दी गई है और unit swing with spring loaded hydraulic damper type के सस्पेंशन यहाँ पर आपको इसके रियर में मिल जाते हैं और किक स्टार्ट का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। अब मैं बात करूँ इसके इंजन और पावर की, तो इसमें दिया है one twenty four point six CC का air cooled four stroke S I B S six fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 9.1 पी एस की 7000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.4 एनएम का 5500 आरपीएम पर। इसका कर्ब वेट है 114 केजी, इसकी लोडिंग कैपेसिटी है 130 केजी। अब मैं बात करूं इसके माइलेज की, तो इस स्कूटर में आपको जो है 50 से 55 के एम पी एल का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं। अब मैं बात करूं इसके ऑन रोड प्राइस की, तो ये hero destini 125 BS6 का LX बेस वेरिएंट है और इसकी ऑन रोड कीमत है सत्तासी हज़ार चार सौ रुपये, eighty seven thousand four hundred rupees. ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है CYNOSURE HERO Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप अदर स्टेट से हैं और इसकी ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो Dev Mtr चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।